हेलो फ्रेंड्स, Unique Swaad में आप सभी का स्वागत है। और आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ मूली के पत्तों की खास रेसिपी। आज हम मूली के पत्ते से बनाएंगे खस्ता पूरी, जो बहुत ही टेस्टी लगती है। अक्सर हम ये करते हैं कि मूली को तो हम खा लेते हैं, लेकिन उनके पत्तों को हम फेंक देते हैं। लेकिन आज हम उन्हीं पत्तों से बनाएंगे बहुत ही टेस्टी पूरी। इसे खाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम इसे सब्जी से ही खाएं, इसे हम चाय से भी खा सकते हैं या फिर ऐसे भी हम इसे खा सकते हैं। टेस्ट में बहुत ही लाजवाब लगता है। तो फिर देर किस बात की, आइए इस रेसिपी को हम बनाते हैं। और हाँ, अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मूली के पत्ते से पूड़ी बनाने के लिए हमने यहाँ मूली के पत्तों को ले लिया है और इसके डंठल को निकाल दिया है और इसे हमने दो से तीन पानी अच्छे से वॉश करके धुल लिया है। और अब इसे हम लेकर चॉपर में डालकर अच्छे से इसे हम चॉप कर लेंगे। और चॉपिंग करने के बाद हम क्या करेंगे ना, इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो भूनने के लिए हमने एक पैन में थोड़ा सा तेल डाल लिया और जैसे तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हमने जो भी चॉप किए हुए मूली के पत्ते रखे हैं ना, उसे हम इसमें डालकर इसे हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसमें हमने आधा चम्मच हींग डाल दिया है और हींग डालने के बाद हम इसमें चॉप किया हुआ मूली के पत्ते डाल देंगे और इसे हम बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक भून लेंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा और नमक डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिला देंगे। और दो मिनट बाद हम देखेंगे तो ये अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। और अब हम चलेंगे डो लगाने की तरफ। तो हमने डो लगाने के लिए एक परात में एक कप गेहूं का आटा ले लिया है और अब इसमें हम डाल देंगे छोटा सा प्याज, मतलब आधा कटा हुआ प्याज को हमने चॉप करके इसमें डाल दिया है। और अब इसमें हमने जो भी भुने हुए मूली के पत्ते रखे थे साइड में ना, वो ठंडे हो चुके हैं, तो अब उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे लहसुन, मिर्चा और अदरक का पेस्ट। और एक चम्मच हल्दी पाउडर हमने यहाँ ऐड किया। और यहाँ हमने आधा चम्मच Kalainji लिया है और इन्हें हाथों पे ऐसे रख के अच्छे से हम ऐसे क्रश कर लेंगे और उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें आधा चम्मच डालेंगे ajwain, इसे भी हम हाथों पे रख के अच्छे से क्रश करके डाल देंगे इसमें। और अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो इसमें आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ऐड करिएगा।
और पूड़ी को और भी खस्ता बनाने के लिए हम लास्ट में इसमें दो बड़े चम्मच ऐड करेंगे घी। घी डाल के इसे अच्छे से हम मिला देंगे। घी डालने से ये होगा कि पूड़ी हमारे काफ़ी खस्ता बनेगी और इन सभी को हम अच्छे से मिला देंगे। और सभी अच्छे से मिल चुके हैं तो इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका डो लगा लेंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका डो बिल्कुल अच्छे से बन चुका है, तो इसे हम दो मिनट के लिए साइड में रख देंगे रेस्ट के लिए, जिससे काफ़ी अच्छे से फूल जाएगा। और रेस्ट देने से ये होगा ना कि पूड़ी काफ़ी अच्छी बनेगी। दो मिनट हो चुके हैं तो अब हम चलते हैं पूड़ी रोल करने की तरफ। तो अब हम जो भी डो है उसके छोटे-छोटे बॉल ले लेंगे और उसकी हम पूड़ियाँ बेल लेंगे। पूड़ी बनाने के लिए हमने जो भी छोटे-छोटे बॉल बनाया है ना, इसे हम आटे में डीप करके बेलेंगे। आप चाहें तो इसे ऑयल में भी डीप करके बेल सकते हैं। सारी पूड़ियों को हमने अच्छे से बेल लिया है और अब हम चलते हैं पूड़ियों को तलने के प्रोसेस में। पूड़ियों को तलने के लिए हमने यहाँ एक पैन में तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था और जो कि अच्छे से गर्म हो चुका है। तो जो भी हमने पूड़ियों को बेल के रखा था अब उसे हम बारी-बारी डालकर अच्छे से तल लेंगे। और ध्यान रहे हम पूड़ियों को हाई फ्लेम पर ही तलेंगे।
ऐसी ही सेम प्रोसेस से हम सारी पूड़ियों को तल लेंगे।
तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं ना कि मूली के पत्ते से मैंने कितनी मज़ेदार रेसिपी बना ली। तो ऐसे ही आप भी खाने वाली चीज़ों को पहले चेक कर लें कि उससे कुछ बना सकते हैं कि नहीं। अगर बना सकते हैं तो उसे ज़रूर बनाएं।
तो फाइनली हमारी मूली के पत्तों की पूड़ी बनकर रेडी हो चुकी है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और हाँ, हमें कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल नहीं भूलिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी।